हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में प्रखर हिंदी कार्य पुस्तिका कक्षा 8 के लिए जो आपकी पुस्तक है बच्चों, इसके कार्यपत्रक नंबर 1 से लेकर के तो कार्यपत्रक नंबर 5 तक सभी कार्यपत्रक के उत्तर आपको इस वीडियो में बताए जाएंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कक्षा 8 के लिए ये आपकी पुस्तक है और हिंदी के लिए है। अब इसमें आपको अलग-अलग कार्यपत्रक दिए गए हैं, तो हम कार्यपत्रक नंबर 1 से लेके तो कार्यपत्रक नंबर 5 तक सभी कार्यपत्रक के उत्तर इस एक ही वीडियो में देखेंगे। तो बच्चों, प्रत्येक प्रश्न का आपको सही सही उत्तर इस वीडियो में बताया जाएगा। वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब आपको ज़रूर से कर लेना है। अब जैसे कि आप देख सकते हैं कार्यपत्रक नंबर 1 आपको कुछ इस प्रकार से दिया है। इसकी दक्षता आपको दी है पठित सामग्री का विश्लेषण कर पाना। दिए गए वाक्यों की स्थिति के अनुसार मिलान कीजिए। अब ये आपको फर्स्ट वाला क्वेश्चन दिया है और ये जो आपको वाक्य दिए गए हैं इनकी स्थिति के अनुसार मिलान करना है। अब बच्चों, जैसे कि आप यहाँ पर समझ सकते हैं, आशा आज बीमार है। अगर वह बीमार है तो क्या करेगी, उसे डॉक्टर के पास जाना है। नेक्स्ट आपका है रोहित रात को देर से सोया, इसलिए वह कल विद्यालय नहीं जाएगा। ठीक है। सविता ने अपना भोजन बांट दिया क्योंकि वह बहुत दयालु है। स्वाति को विज्ञान विषय पसंद है। विज्ञान विषय पसंद है तो उसे बड़े होकर क्या बनना है, वैज्ञानिक बनना है। जानवरों की आवाज़ें सुनकर गरिमा बहुत डर गई। तो बच्चों, इस प्रकार से ये जोड़ी आपको मिला लेनी है। अब चलिए इसके बाद में हम देखते हैं आपका सेकंड क्वेश्चन। दिए गए वाक्यों को पढ़कर अर्थ शब्द पर सही का निशान लगाइए। तो आपको इन वाक्यों को पढ़ लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, दिए गए वाक्यों को पढ़कर अर्थपूर्ण शब्द पर सही का निशान लगाइए। तो का वाला हमारा जो प्रश्न है कुछ इस प्रकार से आपको दिया है। ये घंटियाँ कितनी सुंदर है। अब घंटियाँ कहाँ होती, मंदिरों में, मस्जिदों में, गुरुद्वारे में या ताजमहल में? तो बच्चों, सिंपल सा क्वेश्चन है, घंटियाँ मंदिर में होती हैं, इसलिए ये घंटियाँ कितनी सुंदर है इसे हम मंदिरों से मैच करेंगे। मंदिरों में आपको सही टिक कर लेना है। इसके बाद देखिए सेकंड क्वेश्चन हम देखते हैं, देखते नहीं मैं ही पत्थर को तलाश रहा हूँ। इसमें आपको अलग-अलग ऑप्शन दिए हैं, जैसे कि मूर्तिकार, चित्रकार, गीतकार और काश्तकार। सेकंड क्वेश्चन के आंसर के लिए आपका आ जाएगा देखते नहीं मैं ही पत्थर को तराश रहा हूँ। इस प्रश्न के उत्तर में आपका मूर्तिकार ऑप्शन आ वाला सही उत्तर है। नेक्स्ट हम देखते हैं पैदल चलने वाले को बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इस प्रश्न में आपको दिया है वैज्ञानिक, शिक्षक, यात्री और डॉक्टर।
पैदल चलने वालों को बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो पैदल कौन चलता है? यात्री चलता है, इसलिए यात्री वाले से मैच करेंगे। व्यक्ति जो सदैव असफल होते हैं, कैसे मेहनती व्यक्ति होते हैं, आलसी व्यक्ति, चुस्त या फिर विद्वान। तो जो जो आलसी व्यक्ति होते हैं वह सदैव असफल होते हैं, इसलिए आलसी व्यक्ति जो आपको दिया है इस पे आपको टिक करना है। उससे फल नहीं खाया गया। अब इसमें आपको ऑप्शंस क्या क्या दिए हैं? फल कड़वा था, फल मीठा था, फल लाल था या फिर फल पका था। तो देखिए उसने फल नहीं खाया क्योंकि फल कड़वा था, तो पहले वाले ऑप्शन पर आपको टिक करना है। तो बच्चों यहाँ से कार्यपत्रक नंबर एक आपका कंप्लीट हो चुका है। अब हम आपका कार्यपत्रक नंबर दो सॉल्व करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं इसकी दक्षता है एक जैसे चित्रों में असमानता ढूंढकर लिख पाना। नीचे दिए गए दोनों चित्रों को देखकर चित्रकार से बनाते समय कुछ अंतर रह गए हैं, आप उनमें से कोई दस अंतर ढूंढकर गोला बनाइए। तो बच्चों जैसे कि आपके पास भी बुक है उसमें भी आप देख सकते हैं हमें कुछ इस प्रकार से दो फोटोज़ दी गई हैं, मतलब दो चित्र दिए गए हैं। अब ये जो दोनों चित्र हैं, एक ये वाला आपका और एक ये वाला, इनमें कुछ भिन्नताएं हैं वे हमें बतानी है। तो बच्चों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर दो आम रखे हैं, एक सेब रखा है और कुछ अंगूर रखे हैं, ठीक है। लेकिन जो सेकंड वाली फ़ोटो है इसमें हमें अलग-अलग चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। क्या कि एक सेब है, एक आम है और एक अंगूर है। तो मतलब दो आम की जगह पर एक आम है, इसलिए क्या एक असमानता हमारी ये होगी, ठीक है। अब सेकंड असमानता हम देखेंगे कि ये जो यहाँ पर गिलास रखे हैं इनका कलर आप देख सकते हैं, इन दोनों का कलर क्या है, अलग-अलग है। बच्चों ये वाले में लाल कलर है और इसमें पीला कलर है, तो एक असमानता ये होगी, इसका कलर अलग है, इसका कलर अलग है, तो एक असमानता ये होगी। अब बच्चों जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर दो तरबूज टाइप से चीज़ें रखी हैं और इसका कलर अलग होगा आपका और इसका कलर अलग है, तो एक असमानता ये होगी। तो बच्चों इसी प्रकार से आपको असमानताएं जो है खोज खोज कर लिखनी है और कुछ भी नहीं है इस प्रश्न में, बस आपको यही करना है, ठीक है। चलिए इसके बाद हम देख लेते हैं आपका कार्यपत्रक नंबर तीन। बच्चों कार्यपत्रक नंबर दो सिर्फ आपको असमानताएं ढूंढनी है और जो असमानता है उन पर गोला लगाना है। तो एक गोला आप यहाँ पर बना दोगे जैसे कि मैंने आपको बताया, एक आप इस पर बना दोगे और एक ये अलग है इस पर बना देंगे, ये अलग है इस पर गोला बना देंगे, इस पर बना देंगे। इस प्रकार दस चीज़ों पर आपको गोला बना लेना है। ओके, तो जो कार्यपत्रक नंबर दो अगर आपको अच्छे से समझ नहीं आया है तो वीडियो के लास्ट में आपको पीडीएफ डाउनलोड करना बता देंगे, वहाँ से फिर आप आसानी से सॉल्व कर पाओगे। इससे पहले आप कार्यपत्रक नंबर तीन सॉल्व तीन देखिए।
व्यवहारिक व्याकरण सर्वनाम शब्दों की पहचान व प्रयोग कर पाना। अब नीचे दी गई पंक्तियों को पढ़कर तथा उनमें से सर्वनाम छांटकर बॉक्स में लिखिए। अवनी ने अपनी दिव्यांगता को स्वयं पर हावी नहीं होने दिया। उसने अपनी खिलौना बंदूक उठाया और उससे निशाना साधने लगी। ऐसे लिखिए, यहाँ तक आपका प्रश्न है। अब ठीक है, तो ये तो हमें प्रश्न दिया है क्वेश्चन नंबर वन, और जो नीचे आपको बॉक्स दिया है इसमें हमें लिखना है। तो क्या लिखोगे? उसकी सहेली का नाम सीमा है, वह सामने वाले मकान में रहती है, मेरा घर भी उसके पास है, यहाँ एक बगीचा है, उसके घर पर कोई आया है और उसने जहाँ से पेन खरीदा है वहीं एक किताब भी खरीदी है। फिर आप लिखोगे तुम्हारा नाम क्या है। ठीक है, तो बच्चों ये इस प्रकार से आपको कर लेना है। अब देखिए रिक्त स्थानों में उचित सर्वनाम का प्रयोग करके हमें लिखना है। तो मीना दौड़ने की प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए दिल्ली गई। उसने प्रतियोगिता में उसका प्रदर्शन शानदार रहा। उसे एक स्वर्ण और दो कांस्य पदक मिले। फिर लड़कियां आई थी, उनमें से कुछ लड़कियों ने मीना से अच्छी दोस्ती हुई। महाराष्ट्र से आई सीनू और कर्नाटक से आई कावेरी मीना के साथ थी। वे दोनों अलग अलग भाषाएं बोलती थी। वे दोनों हिंदी जानती थी। उनकी हिंदी कुछ अलग थी, जिससे समझने में मीना को थोड़ा सा समय लगा। मीना ने उनकी भाषा के कुछ शब्द भी सीख लिए। एक दूसरे को चिट्ठी लिखने का वायदा करके सब अपने घर वापस लौटी। तो ये जो खाली बॉक्स दिए हैं इनमें जो संख्याएं हमने लिखी है वही आप लिखोगे। बच्चों नेक्स्ट आपका आ जाता है कार्यपत्रक नंबर चार, इसे हम सॉल्व करते हैं। इसकी दक्षता आपको दी है व्यवहारिक व्याकरण, क्रिया शब्दों को पहचान कर लिख पाना। अब चित्र को देखकर सही क्रिया शब्दों पर सही का निशान हमें लगाना है। जैसे कि रोहन पढ़ रहा है और रोहन खेल रहा है। दो सेंटेंस हमें दिए गए हैं। अब इसमें फोटो में हमें दिखाई दे रहा है एक बच्चा है, उसके हाथ में किताब है और वह पढ़ रहा है, इसलिए का वाले बॉक्स में हम टिक करेंगे क्योंकि रोहन क्या कर रहा है, पढ़ रहा है। अब जो दूसरी पिक्चर है इसमें एक बादल है, उसमें से वर्षा हो रही है, तो इसमें क्या बच्चा बारिश में नहा रहा है या बच्चा धूप में आनंद ले रहा है। ठीक है, तो अब देखिए बारिश अगर हो रही है तो क्या होगा, बारिश अगर हो रही है तो फिर क्या बच्चा बारिश में नहा रहा है, तो ये वाले बॉक्स पर आपको टिक करना है। अब एक बॉक्स आप देख सकते हैं, इसमें एक बच्चा है, सर्दी की वजह से कांपता हुआ दिखाई दे रहा है, तो सर्दी से बच्चा कांप रहा है, इस बॉक्स में टिक करेंगे। नेक्स्ट आप देख सकते हैं एक व्यक्ति है और उसके हाथ में सितार है, वह सितार बजा रहा है, तो आकाश सितार बजा रहा है, इस वाले बॉक्स में आपको राइट का चिन्ह लगाना है।
नेक्स्ट हम देखते हैं दिए गए चित्रों को ध्यान से देखते हुए क्रिया से संबंधित एक एक वाक्य बनाइए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मोर है, तो मोर के ऊपर बना है बगीचे में मोर नाच रहा है। इसी प्रकार से तितली दिखाई दे रही है, तो इसका हम बना देंगे बगीचे में तितली उड़ रही है। फिर एक चिड़िया बैठी हुई दिखाई दे रही है, इसका बनाएंगे बगीचे में चिड़िया बैठी है। नेक्स्ट आपका आ जाता है, तो इसमें आप करोगे बगीचे में फूल खिल रहे हैं। और इस फोटो में हमें एक लड़की रस्सी कूदते हुए दिखाई दे रही है, तो लड़की रस्सी कूद रही है। अब जो देखिए नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, यहाँ पर दिए गए शब्दों में क्रिया शब्द से मिलान हमें करना है। तो जो इस प्रश्न को आप कैसे सॉल्व करोगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दुख, इसका आपका क्या होगा, दुखाना, ठीक है। नेक्स्ट है आपका लोभ, इसका आपका क्या होगा, लुभाना। झूठ, इसका होगा आपका झुटलाना। खेल का आपका होगा खिलाना। नेक्स्ट है थर थर, थरथराना, ठीक है। अब इसके बाद में आपको दी है जीत, जीत को आप किससे मैच करोगे, जीतना। नेक्स्ट है पानी, पीना। चल का आपका हो जाएगा चलना, झूल का झूलना और पढ़ का पढ़ना। अब बच्चों जो कार्यपत्रक नंबर चार है कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम प्रखर कार्य पुस्तिका कक्षा 8 हिंदी के लिए कार्यपत्रक नंबर पाँच को सॉल्व करते हैं। इसकी दक्षता है व्यवहारिक व्याकरण, क्रिया विशेषण शब्दों को पहचान कर लिख पाना। दिए गए वाक्यों की क्रियाओं को सामने विशेषण लिखकर वाक्यों को दोबारा लिखिए। बच्चा दूध पीता है, अब बच्चों इसमें क्या आ जाएगा, बच्चा धीरे धीरे दूध पीता, यह उसकी क्या हुई, विशेषता हुई। इसी प्रकार गाय घास खाती है तो गाय हरी घास चरती है, मतलब इसमें हरी घास तो है लेकिन कैसी है, हरी है, यह उसकी क्या है, विशेषता है। बच्चा सोता है, अब इसमें क्या हो जाएगा, बच्चा सीधा सोता है, सोता है वह तो नॉर्मल बात है, लेकिन सीधा सोता है ये क्या है, उसकी विशेषता है। वह गाता है, इसमें आपका आ जाएगा वह मधुर गाता है, तो बच्चों मधुर इसमें आपकी विशेषता होगी। नदी बहती है तो नदी तेज बहती है, अब तेज बहना उसकी क्या है, विशेषता है। ऐसे ही अगर हम ऐसे कर देते नदी धीरे बह रही है तो धीरे बहना उसकी क्या है, विशेषता है। सेकंड नंबर के क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेते हैं। दिए गए क्रिया शब्दों से वाक्य बनाइए। गाना, कोयल सुरीला गाती है, ठीक है। उठना, सुमन जल्दी उठती है, ये शब्द आना चाहिए कुल मिलाकर। हंसना का आपका हो जाएगा राजू जोर से हंसता है। लिखना का होगा कणिका धीरे धीरे लिखती है। देखना का आदित्य टीवी देख रहा है। अब जो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, जैसे कि आप देख सकते हैं क्रिया और क्रिया विशेषण शब्द छांट करके लिखिए। बादल जोर जोर से गरज रहा है, तो इसमें आपकी क्रिया विशेषण क्या होगा, जोर जोर से, और क्रिया क्या होगी? गरज रहा है। ऐसे ही चोर चुपके से भाग गया, तो चुपके से भागा ये उसकी क्या है? विशेषता है, और क्रिया क्या होगी? भाग गया विशेष उसकी क्रिया है। वह खिलखिलाकर हंस दिया, तो खिलखिलाना उसका क्या हुआ? विशेषता होगी, और हंस देना क्या हुई? क्रिया हुई। तो इससे आप मैच करोगे। अब देखिए नेक्स्ट आपका प्रश्न है, अकर्मक क्रिया में कर्म नहीं होता जैसे लड़का सोता है, सकर्मक क्रिया में कर्म होता है जैसे लड़का पुस्तक पढ़ता है। बताएं इन वाक्यों में कौन सी क्रिया अकर्मक है और कौन सी सकर्मक है। अब देखिए इसमें ऋचा चित्र बना रही है, ये आपका क्या होगा? सकर्मक है। मनु पानी भरता है, ये भी आपकी क्या है? सकर्मक है। नवीन दौड़ता है, ये क्या होगी? अकर्मक है। मैं गाता हूँ, ये आपकी कौन सी क्रिया है? अकर्मक है। चिड़िया उड़ रही है, ये कौन सी होगी? ये भी आपकी अकर्मक है। तो बच्चों यहाँ पर हम आपका कार्यपत्रक नंबर एक से लेकर पाँच तक सॉल्व कर चुके हैं। इसके बाद के कार्यपत्रक अगर आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा या चैनल पर जाकर के आप देख सकते हैं।